हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आगे बढ़ते हैं, हम पहले कमेंट सेक्शन में हैं अभी अपने वीडियोस के, और यहाँ पे अलग अलग तरीके देखिए यहाँ पे अनिरुद्धा दास लश्कर साहब ने पूछा है कि भैया pnb का वीडियो बनाइए, pnb का शेयर खरीदना क्या ठीक रहेगा। और यहाँ पे शंभू कुमार साहब ने लिखा है I am biggest fan but I am poor. Shambhu साहब, मैं आपको बता दूं कि आप बिगेस्ट फ़ैन हैं, इसके लिए धन्यवाद, बट आप अपने आप को गरीब कह रहे हैं तो आज से आप गरीब गरीब कहना अपने आप को बंद कर दीजिए। आप जो भी काम करते हो, देखिए फुल टाइम तो share market में मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, अगर आपने इसकी प्रॉपर पढ़ाई वढ़ाई नहीं की है या प्रॉपर डिग्री नहीं ली है तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि फुल टाइम करिए। आप अच्छे अच्छे स्टॉक्स आप खरीदते रहिए जो हम अपने चैनल में सजेस्ट करते हैं लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से। हाँ, अच्छी अच्छी कंपनीज़ के जिनको आप देखते हैं आसपास, जो जिनके प्रोडक्ट्स आप अपने घर में देखते हैं, उनके रिजल्ट्स भी हम दिखाते हैं, फाइनेंशियल दिखाया, बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप देखिए और पूरा वीडियो देखिए, है ना। तो लंबे समय के लिए आप रखेंगे तो आज से आने वाले समय में ये मुझे ऐसा विश्वास है और ईश्वर ने साथ दिया तो आपकी गरीबी ज़रूर दूर हो जाए दूर हो जाएगी। और बी पॉजिटिव, अपने आप को गरीब कहना आप बंद कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे अनिरुद्धा साहब ने भी pnb का हमसे कहा है कि आप वीडियो बनाइए, और आगे भी कई सब्सक्राइबर्स हमारे जो है उन्होंने भी रिक्वेस्ट की है कि अब देखिए यहाँ पे केशव पांडे साहब ने बोला सर pnb के बारे में बताना प्लीज़। तो ऑब्वियसली pnb बहुत ही चर्चित स्टॉक रहा है <coughs> सॉरी, और नीरव मोदी के बारे में आप जानते ही हैं, जो इतने बड़ी अमाउंट का घोटाला करके और ख़ासकर pnb बैंक से रिलेटेड ही था उनका जो घोटाला किया था, तो उसके बाद शेयर धड़ाम से नीचे आके गिर गया था और बहुत ही चर्चाओं में रहा। तो हम इसके फाइनेंशियल और इसके बारे में कुछ जानेंगे। और मैं सिर्फ ये नहीं कहूँगा, देखिए मैं किसी पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में ये नहीं कहूँगा कि आप ख़रीदें या ना ख़रीदें। मेरा काम है सिर्फ बताना कि करंट वर्तमान स्थिति में कंपनी की क्या पोजीशन है और पिछले कई सालों में इसने कितना अपने इन्वेस्टर्स को कमवाया है। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, सबसे पहले हम रिजल्ट्स पे चलेंगे, क्योंकि देखिए अभी यहाँ सितंबर 18 से लेकर सितंबर दिसंबर जो क्वार्टर के रिजल्ट आए हैं वो यहाँ पे ज़बरदस्त दिख रहे हैं। इंटरेस्ट अर्निंग में इनको जो है पाँच दशमलव सात पाँच परसेंट की बढ़त है, अपसाइड है, ग्रीन में दिख रहा है पौने छः परसेंट के करीब। और इनकी सितंबर क्वार्टर में बारह हज़ार तीन सौ छब्बीस थी और दिसंबर में तेरह हज़ार पैंतीस करोड़ की जो है सिर्फ इंटरेस्ट से कमाई हुई है इनकी। देखिए एनपीए भी इनका थोड़ा सा कम हुआ है, आ, जो क्वार्टर में था सितंबर अठारह में आठ दशमलव नौ ज़ीरो, वो हो गया है दिसंबर अठारह में क्वार्टर में आठ दशमलव दो दो परसेंट, <clears throat> तो थोड़ा कम हुआ है।
और ग्रॉस एनपीए भी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कम हुआ है 0.83 परसेंट, जो कि अपसाइड है, ग्रीन में दिख रहा है, अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट भी इनको हुआ, जो सितंबर में ये नेगेटिव में था वहाँ पे ये पॉजिटिव है, 246 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है, 105 परसेंट के करीब। ज़बरदस्त। इन्होंने क्वार्टर के रिजल्ट तो बहुत अच्छे आए हैं इनके, ठीक ठीक आए हैं, बहुत अच्छे तो नहीं कह सकते, लेकिन जहां एकदम नेगेटिव था वहां से अभी ये पॉजिटिव में आ गए हैं और मुझे लगता है कि कंपनी अभी फ़िलहाल बैंकिंग ठीक कर रही है। लेकिन आइए हम अभी ईयरली देखेंगे कि साल भर पहले क्या स्थिति थी एनुअल रिपोर्ट्स में, क्योंकि ये तो क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं। अब देखिए मार्च 17 से मार्च 18 में अगर कंपेयर करें इंटरेस्ट अर्निंग में तो सिर्फ एक दशमलव फाइव टू परसेंट की बढ़त है इंटरेस्ट, और एनपीए भी देखिए इनका काफ़ी बढ़ा था मार्च 17 से मार्च 18 के। ग्रॉस एनपीए भी इनका इंक्रीज़ हुआ है, तो नेट प्रॉफिट में तो नेगेटिव में ही है, ज़बरदस्त है ना। तो सिर्फ इस क्वार्टर के रिजल्ट्स इनके अच्छे आए हैं, बाकी एनुअल रिजल्ट्स अच्छे इनके नहीं थे। <clears throat> दिसंबर 18 के क्वार्टर के रिजल्ट्स इनके अच्छे आए। अब आगे बढ़ते हैं quality wise, quality below average. अब बिलो एवरेज क्वालिटी क्यों है? क्योंकि ये जो क्वालिटी यहाँ पे दिखा रहे हैं मैनेजमेंट रिस्क पे, ग्रोथ पे, कैपिटल स्ट्रक्चर पे। तो मैनेजमेंट आपको पता ही है कि चूँकि सरकारी कंपनी है, पीएसयू बैंक है और पुरानी काफ़ी बैंक है, तो यही होता है कि ऐसे लोगों को ये लोग loan वोन दे देते हैं कि जो लेके भाग जाते हैं, तो मैनेजमेंट पे ही सारा जिम्मेदारी उसी की होती है ना, तो इस वजह से बिलो एवरेज की क्वालिटी है। और नेट इंटरेस्ट इनकम ग्रोथ है दो दशमलव छः एक परसेंट की, बहुत ही कम। नेट प्रॉफिट ग्रोथ है नेगेटिव में है, है ना, और इसलिए और वेरी एक्सपेंसिव यहाँ पे वैल्यूएशन है इसकी, पी माइनस में है, चलिए ठीक है। आरओई इसका नेगेटिव में है four one point seven eight percent, जो कि अच्छा नहीं है। और यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि अगर आप फेयर, जो इसका फेयर अमाउंट होना चाहिए 58 होना चाहिए, अभी ये ट्रेड कर रहा है, आ, आज का भाव तो बताना भूल ही गए आपको। देखिए punjab national bank 93, एक सेकेंड, हाँ तिरानवे रुपये पचास पैसे पे, माफ़ी चाहेंगे थोड़ा सा ये, हाँ तिरानवे रुपये नब्बे पैसे पे ट्रेड कर रहा है। और आज है 22 मार्च, ग्यारह बज के सैंतीस मिनट हुए हैं। 52 वीक इसका हाई था एक सौ छः रुपये और लो बनाया था इसने 58 रुपये पैंतालीस पैसे।
है ना। और मार्केट कैप है 35,548 करोड़ की, बुक वैल्यू 104 की, प्राइस टू बुक है 0.89 की, इंडस्ट्री पी है 9.55 की और डिलीवरेबल है 10% के करीब। अब फिर हम यहाँ चलते हैं तो यहाँ पे एक वैल्यूएशन जो है वेरी एक्सपेंसिव भी दिखा रहा है और फाइनेंशियल ट्रेंड इसके फ्लैट हैं, तो कुछ खास नहीं है। अब हम रिटर्न देखेंगे कि इसने रिटर्न कैसे दिए हैं। देखिए जिस प्रकार के इनके रिजल्ट्स आते गए हैं उस प्रकार के उनके रिटर्न भी हैं। 10 सालों में आपके, आपको सिर्फ मिला है 40% का रिटर्न। 10 साल बहुत बड़ा लंबा पीरियड होता है, ऐसे में तो कई गुना रुपये आपका हो जाना चाहिए अगर आपने 10 साल पहले लगाए। 5 सालों में जिसने लगाया है उसका तो 27% का नेगेटिव है। 4 सालों में 42% का नेगेटिव है, मतलब 4 सालों में अगर आपने 1 लाख डाले थे तो आपका 42,000 उड़ गया है, 58,000 ही बचे। तो 3 सालों में 9% का अपसाइड है, बहुत कम है। 2 सालों में फिर 31% का नेगेटिव है, वन एक ईयर वन ईयर में 2.85% का नेगेटिव में है। ईयर टिल डेट में 19% मतलब करीब 20% के अपसाइड है। अभी पॉजिटिव क्योंकि रिजल्ट्स आए हैं ना दिसंबर के, इसलिए थोड़ा सा अच्छे आए हैं तो लोगों ने इसमें 6 मंथ्स में 28% की अपसाइड है, 3 महीने में 22% और 1 मंथ में 28% की अपसाइड, 1 वीक में भी अच्छे 8.95% की और 1 डे में 0.16% की अपसाइड है, पॉजिटिव रिटर्न है। प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है, ऑफकोर्स गवर्नमेंट है इसकी जो highest holding with promoters, president of India, और इन्होंने होल्डिंग अपनी 4.13% की इंक्रीज़ की हुई है, 70% के आसपास अब हो चुकी है और एक भी शेयर इनके गिरवी नहीं है। और highest public share holder life insurance corporation of India LIC है। इंडिविजुअल्स हैं 8.63% के। अब देखिए गवर्नमेंट पीएसयू पब्लिक सेक्टर की बैंक है और 1895 मतलब 1895 की आज़ादी से पहले की है, बहुत पुरानी बैंक है हमारे देश की और large cap company, large cap bank है। डिविडेंड इसने साढ़े तीन रुपये पर शेयर का दिया था 22 जून, जून 2015 में। 22 जून 2015 में, मतलब 2015 में जब इसने डिविडेंड देना बंद कर दिया तभी से इन्वेस्टर्स को समझ जाना चाहिए कि अलर्ट हो जाना चाहिए था कि अब कंपनी में बहुत ज़्यादा कुछ प्रॉफिट ऐसा हो नहीं रहा जो लाभांश बांट नहीं रही है अपने इन्वेस्टर्स को। अपनी इंडस्ट्री में ये थर्ड नंबर पोजीशन रखती है।
तो अभी दोस्तों मैंने ये देखो इसके बारे में बताया मोटा मोटी, और ऐसी जो खासकर मुझे लगता है कि मोस्टली जो पीएसयू बैंक्स है उनके रिटर्न्स भी इसी के आसपास होंगे, बहुत विशेष नहीं होंगे जो गवर्नमेंट से रिलेटेड कंपनीज़ हैं। और यहाँ पे ये डिविडेंड भी नहीं देती, जबकि गवर्नमेंट की जो भी कंपनी है अगर अच्छा कमाती हैं तो डिविडेंड ही तो अच्छा देती हैं। चाहे नालको देखिए, अभी रिसेंटली नालको ने कितना ज़बरदस्त डिविडेंड दिया था और साल में कई दफ़ा देती हैं, है ना, और इसने जो है बंद कर रखा है। तो मैं अभी यही सजेस्ट करूँगा कि मैंने आपको बता दिया है, मैं तो अपना पैसा कभी इस बैंक में अभी इन्वेस्ट ना करूँ। अब लोग होते हैं कुछ कि कुछ अच्छे रिजल्ट्स आ जाते हैं तो हो सकता है कि 10-15% 20% लोग शॉर्ट टर्म में कमा लें, तो उसके लिए शॉर्ट टर्म के लिए तो मैं कभी भी फेवर में हुई नहीं। ये intraday, future and option, put and call, हम कभी सलाह मशवरा नहीं देते। हम Long term के वजह से ही हम अपने स्टॉक्स को बताते हैं अपने सब्सक्राइबर्स को। तो Long term के लिए इसमें अच्छा रिटर्न आपको मुझे तो नहीं लगता कि मिल पाएगा, इसलिए मैं बुलिश नहीं हूँ। और दोस्तों आशा है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। फिर भी अगर कोई स्टॉक्स लें आप, एक हम डिस्क्लेमर देना चाहेंगे कि अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर संपर्क करें। Thank you very much for the watching this video.